नमस्कार, मेरा नाम अमन्चुग है ये वीडियो में बना रहा हूँ जो नेक्स्ट बैच यानि की सेवन्थ बैच औफ एंबिये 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 इन इंशुरेंस और फिनेशल प्लैनिंग जो की अब शुरू होने वाला है ये एंबिये प्रोग्राम या बीपीए एंबिये प्रोग्राम इनिशूरेंस और फिनेशल प्लैनिंग ये अवाल्ड़ड है बाई चितकारा उनुस्टी जो की इंडिया की टॉप ट्वइंटी रेंख उनुस्टी में नाम आता है ये एक ऐसी उनिवस्टी है जिसका over hundred collaborations है across world की different different universities के साथ including Harvard University के साथ, including London School of Economics के साथ और ऐसे कई बड़े-बड़े reputed universities के साथ Bill Clinton साथ जब President थे US के और जब India विजिट करे थे तो ये एक only university थी जहां पे Bill Clinton साथ ने विजिट किया था APJ Kalam साथ तो regularly इस university को विजिट करते थे and one of the most reputed universities इसका नाम आता है and इसी university के द्वारा ये MBA या BBA MBA in Insurance and Financial Planning जिसका inauguration IRDII के member शिरी निले साथे साथ ने किया था उसका अब 7th batch शुरू गोरा है ये MBA और BBA MBA दोनों UGC recognized regular degree है correspondence नहीं है, part time नहीं है, evening classes नहीं है, ये regular degree है and regular degree की अपने आप में एक मान्यता होती है क्योंकि इस degree के basis पे आप world में कहीं पे भी further PhD कर सकते है in fact इसी university ने MBA या BBA MBA जो लोग complete कर चुके है Insurance and Financial Planning में उनके लिए भी PhD in Financial Planning शुरू की है and ऐसे में मुझे लगता है कि हम सब लोगों को इसकी बारे में जानकरी होनी चाहिए and मैंने सुझा है कि क्यों ना मैं आप सारों को बताऊं कि पहले जब first batch शुरू हुआ था 2016 में तब batch size हमें 70 participants का मिला था बट जैसे ऐसे demand बढ़ती रही, seats कम होती रही 70 की 50 seats होगी और 50 की आज हमार पास 30 seats हो गई है यानि की per batch 30 seats रहता है first come, first services के basis पे and ऐसे में आप ये जानके हरान होंगे कि total MBA की fees यानि 2 साल की जो पूरी MBA है उसकी total fees सवा 2 लाग रुपे है यानि 2.25 लाग रुपीज जो की first semester 55,000, second semester 55,000, third semester 55,000 और fourth semester में 60,000, 2.25 अगर आप BBA MBA कर रहे हैं तो BBA MBA की यानि 5 साल की जो BBA MBA उसकी total fees 3,20,000 है जो की आपको 40,000 पे करके पहले 4 साल में आपकी पूरी fees खतम हो जाती है और fifth year आपको कुछ नहीं दे रहे हैं पान साल की पूरी पढ़ाई है यानि की MBA में आप हर 6 महीने बाद 6 दिन के लिए आएंगे यानि की total 4 बार आएंगे और BBA MBA में आप हर 6 महीने बाद 6 दिन के लिए यानि total 8 बार आएंगे यानि पहले 4 साल आएंगे और जो fifth year है आपको projects दिया लगता है मुझे लगता है कि ultimately इस fees में जिसमें रहना, खाना included है यानि की fees भी included है आपका stay, आपका रहना, आपका खाना, आपका fooding, lodging, आपका pick up, airport से pick up, station से pick up या drop ये सब इसमें included है यानि इसमें जो seventh batch है जो हमें fresh dates मिली है वो शुरुआत हो रही है January 30th 2019 से लेके February 3rd 2019 दा एक, दो, तीन को classes and तीन तारीको overnight जनली से वापस आ सकते हैं यह तो आप 4th February को आप वापस आ सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपको admission लेने का मन है मगर आप January की ये dates में नहीं आ सकते तो मैं चाहूँगा या इस के लावा कोई भी आपको query है इस program के वाइन तो मैं चाहूँगा कि आप अंजली में से बात कीजिये जिनका number है 8264097714 मिलते हैं उमीद करते हैं कि आप यह 7th batch के पार्ट बनेंगे क्योंकि अभी तक 6 batches औरड़ी शुरू हो चुके हैं 7th batch आप शुरू हो रहा है जिसमें तक 1st batch की convocation भी हो चुकी है और 2, 3, 4 batches की भी convocation अभी February 9th को हो होने वाली है जुड़िये इस program के साथ MBA या BBA MBA Insurance and Financial Planning शुकरिया नमस्कार